नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट में एक हैवी सेलिंग देखने को मिली। यहाँ पर हमने देखा मार्केट में लगातार प्राइसेस जो थे वो नीचे की तरफ चलते चले गए और जब इवनिंग सेशन शुरू हुआ तब कई लोगों की ये एक्सपेक्टेशन भी थी, जब यहाँ पर ये छः बजे जब ये कैंडल क्रिएट हो गई तो कि और ज़्यादा डाउन साइड आ सकती है क्या। देखिए, कभी भी जब मार्केट एक फ्री फॉल दिखाता है तो कोई भी ऐसा नहीं होता कि, कि इस टाइम मार्केट रिकवरी दिखा सकता है। एक मेजर सेलिंग ऑलरेडी एक कैंडल रेड कलर में क्रिएट हो चुकी है तो उसे मार्केट कितना एक्सटेंड करेगा, वहाँ पर सिर्फ सपोर्ट लेवल ही काम आते हैं कि अब जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो नेक्स्ट मेजर सपोर्ट कहाँ मिल सकता है। अदरवाइज़ इस तरीके से कि अब एक ज़रा सी एक रिकवरी आ गई। देखिए, ज़रा सी रिकवरी तब तक मैटर करती है जब मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज़ में कंटिन्यू हो, होता है कि एक तीन साढ़े तीन हज़ार पॉइंट की मार्केट ने एक रेंज को होल्ड किया हुआ है, जो हम अभी तक इससे पहले का एक ट्रेंड देख रहे थे, तब तक ये चीज़ ज़रूर थी कि मार्केट में रिकवरी आ सकती है और वो रिकवरी और ऊपर हो सकती है। मार्केट नीचे आ रहा है, फिर रिकवरी आ गई और ऊपर हो गया, और या फिर ऊपर जा रहा है तो मार्केट में सेलिंग आ गई, वहाँ से डाउन साइड आ गई, तो मार्केट ने इस डाउन साइड को और आगे तक एक्सटेंड करा, जिसमें एक लोएस्ट प्राइस इसने टच किया sixty seven thousand five hundred twelve. आज हमने देखा मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दिखाई और वहाँ से प्राइसेस अभी थोड़ा सा नीचे चल रहे हैं, जो ओपनिंग प्राइस है। ये बहुत ही छोटी चीज़ है जो मार्केट ने अभी तक ओपनिंग प्राइस से अभी तक जो दिखाई हुई है, जिस तरीके का हमने ट्रेंड कल देखा। कल के ट्रेंड में एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो देखने को मिली वो ये थी कि इससे पहले कि हमारी जो पूरी रेंज थी जो पिछले पंद्रह बीस दिन से हम ऑब्जर्व कर रहे थे वो तीन हज़ार पॉइंट की थी लगभग, मतलब नीचे में सेवेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड, ऊपर में seventy three thousand two hundred. Market ने जो ओपनिंग दिखाई वो सीधी ओपनिंग ही सेवेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास हुई थी या फिर इससे भी थोड़ा सा नीचे। और इसके बाद से हमारा जो एक नेक्स्ट इसका सपोर्ट लेवल था वो था सिक्सटी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड और लगभग एग्जैक्टली वही लेवल हम समझ सकते हैं कि मार्केट ने यहाँ पर एक सपोर्ट लिया और बीच में कहीं पर भी सपोर्ट नहीं लिया। तो ये देखिए, कोई भी major support major resistance level इस तरीके से काम करते हैं मार्केट में कि उससे पहले के 15-20 दिन, 15-20 ट्रेडिंग सेशन इनफैक्ट मैं कहूँगा कि एक तरफ है और ये सिंगल डे एक तरफ है कि मार्केट ने डेली ट्रेडिंग बेसिस पे एक रेंज को होल्ड किया हुआ था जो पूरी की पूरी 3000 पॉइंट की थी और मार्केट ने एक मेजर ब्रेकआउट दिखाया, ब्रेकडाउन दिखाया, जिसमें सिंगल डे में मार्केट ने 3000 पॉइंट से ज़्यादा का एक क्रैश दिखा दिया। और आज हम देख रहे हैं कि मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग के बाद प्राइसेस जो हैं वो फ्लैट ट्रेडिंग अभी कर रहे हैं। करंट प्राइस 68,150। और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक बार 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें सामने नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो सिल्वर में पिछले दो ट्रेडिंग सेशन, मतलब कल का सेशन नहीं, उससे पहले दो ट्रेडिंग सेशन से मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड कंटिन्यू था, क्योंकि एक डायरेक्शन का वेट था, एक अनसर्टेनिटी थी कि किस किस डायरेक्शन की तरफ। और जो एक्सपेक्टेशन मेरी भी थी, मैं भी आपसे यही डिस्कस कर रहा था कि मोस्ट प्रोबेबली जो कंसोलिडेशन का पार्ट है वो अब एंड होता नज़र आ रहा है और कहीं ना कहीं मार्केट एक ब्रेक ज़रूर दिखाएगा, ऊपर की साइड या नीचे की साइड। इसने नीचे में ये ब्रेकडाउन दिखा और प्राइसेस सीधा नीचे की तरफ, और अभी थोड़ा सा संभलने की मार्केट को कोशिश कर रहा है। तो क्या एक्सपेक्टेशन है आज की और क्या एक्सपेक्टेशन है आने वाले टाइम की, इन दोनों चीज़ों को हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। पर फिलहाल मैं आपसे यही कहूँगा कि जिनकी भी जो भी पोजीशन थी उसमें वो स्टॉप लॉस का यूज़ ज़रूर किया करें, अदरवाइज़ इस तरीके के ये सिंगल डे में जो नुकसान होता है इससे बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। यहाँ पर दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पहला कि आपकी Trading Strategy कैसी है, दूसरा कि आपका फंड मैनेजमेंट कैसा है। देखिए लेवल्स मैं ये मानता हूँ कि थर्ड पार्ट पे आप कंसिडर किया कीजिए। सबसे पहला आपकी स्ट्रेटेजी क्या है और फंड मैनेजमेंट कैसा है। इन दोनों चीज़ों में अगर आप फेल हैं तो कहीं ना कहीं आपका जो लेवल्स हैं, कितने भी बेस्ट लेवल्स आपको मिल जाएं, आप उन्हें एनकैश नहीं कर सकते। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। ये चीज़ इसलिए मैं आपको बार बार बताता हूँ क्योंकि हमेशा कोई भी मार्केट में ब्रेकआउट ब्रेकडाउन आता है, ज़्यादातर ट्रेडर्स इसी चीज़ में अपनी अपना पैसा गंवा देते हैं। कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा होता है कि मार्केट में अप ट्रेंड आएगा ही आएगा, वो किसी स्ट्रेटेजी को फॉलो करना भूल जाते हैं या फिर मतलब उन्हें ये लगता है कि मार्केट उनके फेवर में आ ही जाएगा, भले ही कितना भी नीचे चला जाए या कितना भी ऊपर चला जाए। तो ये उनके लिए जो देखिए बहुत सारे ट्रेडर्स ऐसे भी हो सकते हैं जिन्होंने शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन ले रखी होगी ज़्यादा से ज़्यादा और उन्हें एक अच्छा मेजर प्रॉफिट हो गया होगा। आप यकीन मानिए जिसकी भी शॉर्ट पोजीशन होगी वो ओपनिंग प्राइसेस पे ही निकल गया होगा, और जिसकी लॉन्ग पोजीशन होगी उसमें से कई सारे ऐसे होंगे जिनकी कैपिटल जब तक ख़त्म नहीं होगी उन्होंने तब तक होल्ड किया होगा या फिर अभी भी होल्ड करके बैठे हुए होंगे कि शायद नेक्स्ट वीक या आज मार्केट एक अच्छी रिकवरी दिखा दे। खैर जो भी है, ये सारी चीज़ें मैं सिर्फ इसलिए एक्सप्लेन करता हूँ क्योंकि आपको इस मार्केट में ट्रेड करने के लिए थोड़ा सा चीज़ों को समझने की ज़रूरत है जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी।
यहाँ पर हम देख रहे हैं मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड ये कंटिन्यू था, जो लगभग पंद्रह दिन से मार्केट में हम इस तरीके का ट्रेंड देख रहे थे। यहाँ हम देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक मार्केट का एक ये रेंज मार्केट ने दिखाई हुई थी और इसके बाद इसके नीचे का ये रेंज हम देख रहे हैं, बल्कि उससे भी बड़ी ये रेंज है। तो कहीं ना कहीं लेवल्स का एक इंपॉर्टेंट लेवल का ज़रूर आप ध्यान रखा कीजिए। तो जो ट्रेंड है अल्टीमेटली वो नीचे का ही है। और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्राइसेस में एक up trend, side step by step ऊपर, स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन, प्राइसेस नीचे, और यहाँ पर अभी मार्केट अपने आप को होल्ड करता हुआ नज़र आ रहा है, जिसमें करंट प्राइस है sixty eight thousand one hundred forty one. आगे का ट्रेंड कैसा रहेगा देखिए, एक सपोर्ट बेस था जो मार्केट ने बहुत स्ट्रांगली क्रिएट किया हुआ था। यहाँ पर जैसे ही इसमें एक ब्रेक आया मार्केट में सीधा एक डाउन साइड और प्राइसेस sixty seven thousand five hundred के आसपास एक सपोर्ट लेकर वहाँ पर उससे थोड़ा सा ऊपर रिकवर करके अभी होल्ड कर रहे हैं। तो अभी और आगे देखते हैं क्या एक्सपेक्टेशन है, और एक बार डेली चार्ट्स पे देखें। यहाँ अगर हम देखें तो प्राइसेस में सेलिंग ऊपर नीचे ऊपर और ऊपर और नीचे और फिर ऊपर कंसोलिडेशन, प्राइसेस नीचे, और अभी ये एक ट्रेंड को इंडिकेट कर रहे हैं कि प्राइसेस जो हैं वो आने वाले टाइम में अभी और नीचे नज़र आ सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और कहूँगा कि सिल्वर में क्योंकि अभी एक्सपायरी काफ़ी पास आती जा रही है, तो एक्सपायरी से पहले मुझे ऐसा लगता है कि सिल्वर में एक अप ट्रेंड का स्टार्ट होना वो थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल रहेगा। एक्सपायरी जब ख़त्म हो जाएगी, मतलब नेक्स्ट मंथ के स्टार्टिंग वीक से थोड़ा मार्केट का ट्रेंड शायद बदल जाए, तो उस चीज़ की एक्सपेक्टेशन ज़रूर कर सकते हैं, पर अभी मार्केट अपने आप को नीचे के लेवल्स पे होल्ड करने की कोशिश ज़रूर कर सकता है। ये एक्सपायरी की जो चीज़ है, मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होने वाला है, तो उससे पहले बहुत सारे ट्रेडर्स ऐसे हैं जो फंस चुके हैं, उन्हें मार्केट निकलने का मौका देगा, ऐसा बहुत मुश्किल है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अभी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं जो आने वाले टाइम में थोड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहली चीज़ के अब जो एक नेक्स्ट मेजर सपोर्ट लेवल है जिसके नीचे मार्केट का क्लोज होना एक और डाउन साइड को एक्सटेंड करेगा, तो वो प्राइस है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के नीचे अगर प्राइसेस क्लोज हो जाते हैं। ये वैसे sixty five nine hundred something है, तो मैं राउंड ऑफ में ले रहा हूँ। सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के नीचे अगर प्राइसेस क्लोज हो जाते हैं तो अपनी इस डाउन साइड को मार्केट और स्पीड से आगे को एक्सटेंड करेगा। जब तक इसके ऊपर है एक उम्मीद की जा सकती है कि मार्केट में शायद रिकवरी आ जाए या कुछ इस तरीके के चांसेस बन सकते हैं, पर इस लेवल ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है अब आने वाले टाइम में। ठीक है, अब आज का ट्रेंड कैसा रह सकता है देखिए, इतनी मेजर करेक्शन के बाद एक रिकवरी के चांसेस आज ज़रूर लग रहे हैं कि मार्केट में एक रिकवरी आ सकती है। एटलीस्ट एटलीस्ट नहीं सॉरी एटमोस्ट ऐसा हो सकता है कि MCX क्लोज़ होने के बाद मार्केट एक रिकवरी दिखा दे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मार्केट में एक जो ट्रेंड है वो नीचे को ही होल्ड किए हुए रहता है और प्राइसेस एकदम से ऊपर को नहीं कवर कर पाते जब तक MCX चलता है। जैसे ही MCX क्लोज होगा तो मार्केट में एक रिकवरी आ जाती है। मतलब ये जानबूझ के भी किया जाता है कई बारी, तो उस चीज़ का हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब इंपॉर्टेंट प्राइसेस कौन कौन से हैं? सबसे पहला प्राइस है sixty eight thousand five hundred twenty। इस प्राइस के ऊपर मार्केट अगर आता है, सस्टेन करता है, तो इसमें इंट्राडे में थोड़ी सी और अपसाइड देखी जा सकती है, जिसमें नेक्स्ट जो प्राइस है जो इम्पोर्टेंट रहेगा रेजिस्टेंस के लिए वो है sixty nine thousand three hundred twenty, इस प्राइस से आठ सौ रुपये ऊपर। और इसके बाद जो एक फाइनल रेजिस्टेंस लेवल है, काफ़ी जो मेजर है, वो सेवेंटी थाउजेंड का है। इसका ब्रेक होना, सस्टेन करना इसके ऊपर वापस एक स्ट्रेंथ को ला सकता है, जिसमें प्राइसेस जो है वो बहुत स्पीड से ऊपर जाने की कोशिश कर सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए देखिए, बाइंग को मैं बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड तो नहीं कर रहा, पर फिर भी आप एक कोशिश कर सकते हैं इस प्राइस के ऊपर बाइंग करने की, ठीक है। और यहाँ के ऊपर बाइंग करने के लिए इसलिए मैं ज़्यादा रिकमेंड भी नहीं कर रहा, इसके बाद जो रेजिस्टेंस है वो सेवेंटी थाउजेंड पे और काफ़ी मेजर है, तो प्राइसेस का इसके आसपास ही कहीं पर सस्टेन करने की उम्मीद बन सकती है कि हो सकता है सिक्सटी नाइन सेवन हंड्रेड तक प्राइसेस चले जाएँ, फिर वहाँ से मार्केट एक टर्न ले ले। तो अभी के लिए इंपॉर्टेंट लेवल sixty eight five twenty है ऊपर की साइड में जाते हुए। इससे पहले कोई बाइंग की कोशिश ना करें, या फिर कुछ इस तरीके का मार्केट रह सकता है कि इवनिंग सेशन में ये प्राइस थोड़ा सा बदल जाए तब तक, तो वो एक उम्मीद हो सकती है कि प्राइसेस थोड़ा सा और नीचे आ जाए, या फिर आ, मतलब अब ये मैं अभी के हिसाब से बता रहा हूँ, वो मैं तभी आपको बता पाऊँगा जब इवनिंग सेशन चल रहा होगा। तो फ़िलहाल के लिए एक यही प्राइस है जो सबसे इम्पोर्टेंट है। इन दोनों प्राइसेस को कंसिडर करना ज़रूरी अभी नहीं है। ये प्राइस आता हुआ लग नहीं रहा सेवेंटी थाउजेंड और सिक्सटी नाइन थ्री ट्वेंटी के ऊपर बाइंग करना थोड़ा सा मेरे हिसाब से एक गलत डिसीजन रहेगा। शॉर्ट सेलिंग के लिए फिर भी थोड़ा सा ठीक हो सकता है, ज़रा सा ही ऊपर आते ही मार्केट। तो ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।